Audio Jungle.
Good evening. ज़्यादातर छात्र और अभिभावक लॉकडाउन के बाद सीबीएसई और अन्य बोर्डों से एफिलिएटेड स्कूल कब खुलेंगे इसके बारे में जानना चाहते हैं। तो आइए बात करते हैं एनसीईआरटी और एमएचआरडी इस संबंध में क्या रणनीति बना रहे हैं और क्या है देख इस संबंध में लेटेस्ट अपडेट। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट्स आपको लगातार मिलती रहें। और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी इस बात की जानकारी हो जाए कि कब से स्कूल खुलने वाले हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से एक ज़रूरी बात शेयर करना चाहता हूँ। संकट की इस घड़ी में हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा समाज के हर वर्ग के लिए कोई न कोई राहत दी गई है। क्या-क्या राहतें दी जा रही हैं इसकी पूरी जानकारी आपको मेरे चैनल से मिल जाएगी, इसलिए आपको लगातार लेटेस्ट जानकारी मिलती रहे इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। दूसरी बात, आपके पड़ोस में, गांव में, मोहल्ले में, कस्बे में, मित्रों में, रिलेटिव्स में बहुत से लोग ऐसे होंगे जिन्हें इन चीज़ों की जानकारी नहीं होगी कि लॉकडाउन के पीरियड में क्या-क्या राहत, क्या-क्या सुविधाएं सरकार द्वारा दी जा रही है। तो इसकी जानकारी उन्हें भी मिलती रहे, इसके लिए आप मेरे वीडियोस को उन्हें शेयर कर दीजिए, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी को जानकारी मिलती रहे। और तीसरी बात, देश के किसी भी कोने में कोई भी जॉब, कोई नौकरी, रोज़गार, कोई भी सूचना आपको मेरे चैनल से मिल जाएगी। स्वरोजगार के लिए ऋण कैसे मिलेगा इसकी जानकारी भी आपको मेरे चैनल से मिल जाएगी। उद्यमियों के लिए नए-नए अवसर कहाँ हैं और देश विदेश की लेटेस्ट घटनाएँ क्या हैं, इन सभी की जानकारी आपको लगातार मिलती रहेगी। तो इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें और साथ ही साथ मेरे सभी वीडियोस को देखने के बाद आप अपने सभी मित्रों को, अपने संबंधियों को, अपने जान पहचान वालों को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी इसकी जानकारी मिल जाए। तो आइए देखते हैं कि लेटेस्ट अपडेट क्या है। तो देखिए, ये है लेटेस्ट अपडेट 29 मई 2020 12:15 पीएम। ज़्यादातर छात्र और अभिभावक लॉकडाउन के बाद सीबीएसई स्कूल और अन्य बोर्ड से एफिलिएटेड स्कूलों के पुनः खुलने की तारीखों के बारे में जानना चाहते हैं।
तो मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार ताज़ा अपडेट ये है कि एनसीईआरटी और एमएचआरडी ये दोनों मिलकर लॉकडाउन के बाद स्कूलों को खोलने की रणनीति तैयार कर रहे हैं। कुछ रिपोर्ट्स के अनुसार लॉकडाउन के बाद ऑड इवेंट की तर्ज पर सीबीएसई और अन्य बोर्ड के स्कूल चल सकते हैं, खोले जा सकते हैं, या 30 परसेंट से 50 परसेंट उपस्थिति के साथ फिर से स्कूल शुरू हो सकते हैं, और वो भी कक्षा आठ से कक्षा बारह तक के लिए, जिससे सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का आसानी से पालन हो सके। तो इस बात पर जो है एनसीईआरटी और एमएचआरडी विचार कर रहे हैं कि कौन सा तरीका जो है उपयुक्त होगा, ऑड इवन या 50 से 30 से 50 परसेंट की उपस्थिति, जिसके आधार पर जो है स्कूलों को खोला जा सकता है। अन्य मंत्रालयों के परामर्श के बाद एमएचआरडी जल्द ही सीबीएसई स्कूलों और अन्य बोर्डों के लिए दिशा निर्देशों की घोषणा कर सकता है। एक शिक्षक प्रशिक्षण मॉड्यूल को भी दिशा निर्देशों के साथ शामिल किए जाने की उम्मीद है। एमएचआरडी अन्य मंत्रालयों के साथ परामर्श के बाद ही सीबीएसई और अन्य बोर्ड के स्कूलों के लिए दिशा निर्देशों की घोषणा कर सकता है। दिशा निर्देशों के अलावा शिक्षकों के लिए ट्रेनिंग मॉड्यूल भी जारी हो सकता है। तो आइए बात करते हैं कि क्या जोन वाइज स्कूल खुलेंगे, क्या ऑड इवन सिस्टम लागू होगा, या फिर क्या परसेंटेज परसेंटेज प्रेजेंस में परसेंटेज के आधार पर स्कूल खुलेंगे। तो आइए देखते हैं इस संबंध में क्या है डिटेल्स। तो देखिए, एक संभावना ये भी बनती है कि जोन वाइज खुल सकते हैं स्कूल। कुछ मीडिया रिपोर्टों के अनुसार स्कूल जोन वाइज खुल सकते हैं। ग्रीन जोन और ऑरेंज जोन के स्कूलों के सबसे पहले खुलने की उम्मीद है। सीबीएसई स्कूलों की जुलाई के महीने में खुलने की उम्मीद है, मगर अभी तक तारीखों के लेकर कोई भी आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है। अब एक बात और समझ लें कि आठवीं से बारहवीं तक कक्षा तक के विद्यार्थियों की स्कूल में हो सकती हैं क्लासेज और लग सकता है ऑड इवन का रूल। रिपोर्ट्स ये भी बताती हैं कि आठवीं से बारहवीं तक की नियमित क्लासेज 30 परसेंट से 50 परसेंट उपस्थिति के साथ आयोजित की जा सकती हैं और बाकी कक्षाओं के छात्र अपने घर से ऑनलाइन कक्षाओं में भाग लेंगे। ऐसा माना जा सकता है कि स्कूलों में इवन ऑड रूल लागू हो सकता है। इसका मतलब है कि एक कक्षा के 50 परसेंट विद्यार्थी एक दिन आएँगे और फिर अगले दिन बाकी के 50 परसेंट, यानी कि अल्टरनेट दिनों में 50 परसेंट विद्यार्थी आ सकेंगे। तो आइए बात करते हैं कि फिर क्या इस संबंध में टीचर्स को कोई ट्रेनिंग मिलेगी और क्या सिलेबस में कटौती की जा सकती है या सिलेबस वही रहेगा। तो आइए इस पॉइंट पर भी बात कर लेते हैं। तो चूँकि स्कूलों को संचालित करने का सिस्टम बदल रहा है, क्लासों का सिस्टम, क्लासेस का सिस्टम बदल रहा है, तो पढ़ाई का सिस्टम भी चूँकि परिवर्तित हो रहा है, इसलिए शिक्षकों को ट्रेनिंग इस संबंध में दी जाएगी। स्कूलों के अंदर दोबारा क्लास शुरू होने से पहले शिक्षकों को ज़रूरी प्रशिक्षण दिए जाने की उम्मीद है और इसके लिए MHRD teacher training module भी जारी कर सकता है और स्कूल भी अपने स्तर से टीचर्स को ट्रेनिंग दे सकते हैं, जिससे सोशल डिस्टेंसिंग के सभी मानकों का पालन हो और कोविड नाइन्टीन से बचाव हो सके। और एक बात और भी है कि सिलेबस में भी कटौती हो सकती है। एक ऑनलाइन सत्र के दौरान मानव संसाधन मंत्री, मानव संसाधन विकास मंत्री ने पहले ही इस ओर इशारा किया था कि सीबीएसई विभिन्न स्थितियों का आकलन कर रहा है और ऐसी उम्मीद की जा रही है कि सीबीएसई सिलेबस में भी जो है वो कुछ कटौती की जा सकती है। तो अब फाइनली बात कर लेते हैं कि सीबीएसई बोर्ड 2020 की परीक्षाएँ कब तक होंगी। देखिए, सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट के साथ दिक्कत ये हुई थी कि परीक्षा शुरू हो गई थी और कुछ पेपर्स हो गए थे, उसके बाद लॉकडाउन लागू हो गया। जब लॉकडाउन लागू हो लागू हो गया तो कुछ परीक्षाएँ जो है, कुछ पेपर्स की परीक्षाएँ रह गईं। तो बचे हुए जो पेपर्स हैं उसके लिए सीबीएसई पहले ही डेट शीट जारी कर चुकी है। तो उसके अकॉर्डिंग सीबीएसई ट्वेल्थ डेट शीट 2020 के अनुसार कक्षा 12 का पहला पेपर होम साइंस जो है ये 1 जुलाई को होगा। ऐसे ही सीबीएसई टेंथ डेट शीट 2020 के अनुसार पहला पेपर सामाजिक विज्ञान विषय 1 जुलाई 2020 को होगा और अंतिम पेपर जो है अंग्रेजी विषय का 15 जुलाई 2020 को होगा। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। एग्ज़ाम्स बाकी पेपर्स के कब होंगे, क्लासेस कब से शुरू होंगी, स्कूल कब खुलेंगे, क्या रहेगा पढ़ाई का सिस्टम, ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में मैंने डिस्कस किया है। तो ये थी आज की लेटेस्ट अपडेट। अब आप इसे अपने सभी ग्रुप्स में, अपने सभी फ्रेंड्स को, अपने सभी साथियों को शेयर कर दीजिए जिन्होंने आपके साथ सीबीएसई का एग्ज़ाम दिया था या जो लोग जो है अभी एडमिशन लेना चाहते हैं या छठवीं से बारहवीं तक की क्लास खुलने का इंतज़ार कर रहे हैं, उन सभी फ्रेंड्स को इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। आप जानते हैं कि नॉलेज इज़ पावर, ये जानकारी, ये वीडियो जितना ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आप शेयर करेंगे उतना ही लोगों को इसकी जानकारी होगी, आपके फ्रेंड्स को इसकी जानकारी होगी और उन्हें इसको लाभ मिलेगा। उनके दिमाग में जो टेंशन है वो टेंशन दूर होगी। तो संकट की इस घड़ी में इस शुभ कार्य को तुरंत कर डालिए और ये भी एक तरह से आपकी समाज सेवा भी है और साथ ही साथ ये है कि आपके फ्रेंड्स को जो है इससे, इस जानकारी से उनके दिमाग में जो दिक्कत है, जो भ्रम है, जो कन्फ्यूज़न है, वो कन्फ्यूज़न जो है दूर होगी। तो बिना किसी देरी के इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। Okay, thank you.